प्रदेश के राज्यपाल रिटायर्ड लेफ्टिनेंटजनरलगुरमीतसिंह ने राजधानी देहरादून में पुलिस लाइन में आयोजित ग्यारहवीं अखिल भारतीय पुलिस तीरंदाजी प्रतियोगिता के समापन पर शिरकत की। आपको बता दें कि छब्बीस टीमों में पुरुष और महिलाएं समेत कुल तीन सौ पंद्रह खिलाड़ियों ने इस प्रतियोगिता में प्रतिभाग किया। गौरतलब है कि छब्बीस राज्य की टीमों में बिहार, गुजरात, दिल्ली, हरियाणा, I T B P, झारखंड, महाराष्ट्र, मणिपुर समेत कई राज्यों की टीमों ने प्रतियोगिता में हिस्सा लिया था। खास बात यह रही कि प्रतियोगिता में अन्य राज्यों से आई टीमों को उत्तराखंड की संस्कृति से भी रूबरू कराया गया। इस प्रतियोगिता में I T B P की पुरुष टीम ने पहला स्थान हासिल किया, जबकि इसी प्रतियोगिता में बी एस एफ की महिला टीम ने प्रथम स्थान हासिल किया। इसके साथ असम राइफल की पुरुष टीम हार्ड लाइनर रही, जबकि सी आर पी एफ की महिला टीम भी हार्ड लाइनर होने में कामयाब रही। रनर अप टीमों में राजस्थान की पुरुष टीम रनर अप रही। आपको बता दें कि पुलिस लाइन में चौदह दिसंबर को इस प्रतियोगिता का आयोजन हुआ था, जिसका समापन हो चुका है।
ये बहुत खुशी की बात है कि ग्यारहवां जो तीरंदाजी का कंपटीशन उत्तराखंड में किया गया है और ये पहली बार है कि उत्तराखंड में इसका आयोजन किया है और जिस प्रकार से आयोजन किया गया है अपने आप में एक बहुत अच्छा स्टैंडर्ड बनाया है। इसके अंदर में एक सौ छियानवे पुलिस पर्सन्स ने किया था और सबसे बड़ी बात है कि एक सौ बीस महिलाओं ने हिस्सा लिया। मैंने उनका जो तीरंदाजी का स्टैंडर्ड है देखा है तो ऐसा लगता है कि भारत इस इलाके में पक्का आने वाले समय में बहुत अच्छा करेगा। एक अलग ही हवा चली है कि किस प्रकार से हर एक भारतीय को अपने आप में वो उत्साह है कि मैं किस प्रकार स्पोर्ट्स के अंदर में पार्टिसिपेट करूं। आज जो इस कंपटीशन का समापन किया गया है, पाँच दिन का ये कार्यक्रम सच कहूं तो उत्तराखंड को एक अलग ही एक पहचान देता है, उत्तराखंड के पुलिस के ऑर्गेनाइजेशन को पहचान देता है और हर एक उत्तराखंडी के लिए ये गर्व की बात है कि उस धरती में जहां पर द्रोणाचार्य जी थे, जहां एकलव्य, अर्जुन थे, उस धरती के ऊपर में आज तीरंदाजी का ये प्रोग्राम किया गया है। आ, मैं उत्तराखंड के तीरंदाजी एसोसिएशन को भी शाबाश देना चाहता हूं कि उन्होंने ये माहौल बनाया है। पिछली बार जब कंपटीशन हुआ था उसमें बारहवीं पोजीशन थी, इस बार छठी पोजीशन है और मेरे को लगता है कि आने वाले वक्त में इससे और भी अच्छा किया जाएगा। मैं आ, इस कंपटीशन को देखकर कह सकता हूं कि पूरे भारत में एक अलग उत्साह है कि हम इंटरनेशनल लेवल के ऊपर में, नेशनल लेवल के ऊपर में किस प्रकार हिस्सा लें। और जो आज मैंने देखा है तो एक पक्का एक विश्वास के साथ कह सकता हूं कि आने वाले समय के ऊपर में भारत और उत्तराखंड स्पोर्ट्स के इलाके के अंदर में, स्पोर्ट्स के एरेना के अंदर में बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। I am absolutely definite about it.
Archery प्रतियोगिता को हमने पहली बार करवाया है उत्तराखंड पुलिस ने, और यहाँ जबकि इसके बहुत संसाधन भी नहीं, आपको पता है हमारी टीमों को तैयारी के लिए भी दूसरे ग्राउंड्स को यूज करना पड़ता है। उसको देखते हुए एक बड़ा स्टेप हमने जोखिम उठाया था, परंतु बहुत अच्छे से सफल हुआ। हमारे पुलिस लाइन को ही हमने आर्चरी ग्राउंड में बदला और बहुत अच्छे से प्रतियोगिता संपन्न हुई। हमारी अपनी टीम जो है बारहवीं पोजीशन से छठी पर आई है। हम छोटा सा स्टेट है और नया खेल है हमारे यहाँ, नया खेल जुड़ा है, तो आने वाले समय में ज़रूर कभी उत्तराखंड देश में सर्वोच्च स्थान प्राप्त करेगा।